अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जो कि कुछ भी कहीं पर रखते हैं भूल जाते हैं, शाम तक काम करते करते दिमाग की नस्थ नाडियां एकदम ठक के चूर हो जाती हैं, स्टुडेंट हैं, छात रहें, कुछ भी चीजें याद करनी हैं, कॉम्पिटिशन की तयारी करनी हैं, एक पूरे शरीर में एक positive effect देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आपको पता है, हमारे पूरे शरीर के जो क्रिया कलाप है, वो हमारे brain से ही तो control होते हैं, यानि brain जो है, वो head office हो गया, और यहीं से सारे के सारे order जो हमारे शरीर में चलते हैं, hormones की मदद से, अलग-अलग organs जो हमार काम करते हैं, इन ही brain के signal की वजह से ही, बाहर से जो भी information collect होती है, आपके sense organs से, आख, ना, कान, मुँ, आपकी skin, यह सारे information collect होके brain तक जाते हैं, और जब आपका brain ही ठका रहेगा, तो सोचिए वो order कितने ज़्यादा destructive होंगे, तो आपको ज़रूरी है कि आपके brain की पूरे शरीर की overall जो स्वास्त है वो improve हो सके, तो चलिए जादा वक्त ना गवाते हुए इन योग आसनों को step by step सीखते हैं, आपको करना क्या है कि आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है, चैनल में नए आए हैं, या कि आप में से बहुत से लोग वीडियो देखते तो ह लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाईए, नीचे जो गंटी का निशान दिख रहा हैं उसको जरूर दबा लीजिए, साथी अगर आप इस वीडियो को लाइक कर देंगे तो इसे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, नमस्कार दोस्तों मैं शहीदा, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपनी यूट्यूब चैनल योगा विद शहीदा में, दोस्तों कैसे हैं आप सभी, एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप योगा अभ्यास करें, तो सुक्ष्म वयाम का अभ्यास बेहत जरूरी है, इससे आपको इंजिरी के चांसे बहुत कम हो जाते हैं, तो चलिए कुछ सुक्ष्म वयाम का अभ्यास कर लेते हैं, आराम से मैं पालती मार के बैठ गई हूँ, क्रॉस लेग पोजीशन पर, अब हम पहले अपनी ग चोड़ते हुए, गर्दन को इस तरीके से लेके आएं, सास लें, छट की तरफ देखें, तो इसका अभ्यास कम से कम पांस से दस बार कर लें, अपनी नेक को अप एंड डाउन इस तरीके से, फिर उसके बाद अपने सर को राइट शोल्डर की तरफ ड्रॉप करें, फिर ले करते करते ये अभ्यास नहीं करें, धीरे धीरे ऐसे, इस तरीके से, ऐसे, जब ये अभ्यास कर लें, तो फिर हम अब गर्दन को घड़ी घूमने की दिशा और विप्री दिशा में भी अभ्यास करें, यानि clockwise और anti-clockwise, सास लेते हुए छट की तरफ देखें, और सास छोड़ करते हुए वापसे नीचे, सास लेते हुए पूरा गोल-गोल घुमा, इसका अभ्यास भी पास से दस बार कर लें, और धीरे धीरे अभ्यास करें, बहुत तेज तेज ऐसे अभ्यास नहीं करना हैं, ध्यान रखें कि गर्दन की मानस्पेशियां बड़ी नाजुक हैं, इसल यह जल्दबाजी करना हमारे लिए अच्छा नहीं होगा, clockwise घुमा लिया, anti-clockwise और यह सारे अभ्यास मैं normal breathing के साथ आपको suggest करूँगी कि normal breathing करते करते अभ्यास करें, क्योंकि उसमें आप बहुत अची तरीके से focus कर पाएंगे अपनी movement के साथ, ऐसे, normal breathing के साथ अभ्यास किया तो पास से 10 बार इस तरीके से up and down, right और left drop करना clockwise और anti-clockwise का अभ्यास कर लिया, अब जरा कंधों पर भी काम कर लेते हैं, दोनों हाथों को body के सामने ऐसे stretch करेंगे इस तरीके से, और दोनों हाथों को कंधे के उपर रख लिया, अब elbows को पूरा ऐसे 360 degree घुमाएंगे, shoulders को ऐस इस तरीके से, तो अभी मैं 5 rounds अभ्यास कर रही हूँ, इसका जब आप अभ्यास करें, 15 से 20 बार अभ्यास कर लें, तो इससे गर्दन और कंधों की आसपास की जो मांसपेशिया हैं, वो active हो जाएंगी, वहाँ पर blood circulation improve हो जाएगा, इस तरीके से, पहले घड़ी घुमने की दिशा में कर लिया, फिर घड़ी घुमने की विपरी दिशा में इस अभ्यास को इस तरीके से कर लिया, गर्दन और कंधों पर काम कर लिया है, अब ज़र स्पाइनल ट्विस्ट, तो आराम से इसी तरीके से बैठे हुए, अपने right palm को left knee पर रखा, और left palm को body के पीछे रख और ऐसे पीछे देख रहे हैं, ज़रा इसको side से भी देखें, इस तरीके से, ऐसे, हथेली को proper mat पर रखना है, ऐसे lose करके नहीं या बहुत पीछे नहीं रखना है, simple ऐसे, इस तरीके से, ऐसे, सांस लें और सांस छोड़ते हुए इसका अभ्यास कर सकते हैं, या कि normal breathing से, तो यह साब ऐसे चू मंतर होगा, साथ ही आप इसका जब अभ्यास करेंगे, तो आपकी नाभी पर भी बहुत अच्छा इसका effect आएगा, और पेट की मांस पेशियां भी relax होगी, तो 10 से 15 बार इसका भी अभ्यास कर लें, फिर उसके बाद क्या करेंगी, पैरों को आराम से ऐसे move करें, इस तरीके से, अंदर बाहर move करें, अब हम सबसे पहला जो अभ्यास करेंगे, इसका नाम है परवतासन या mountain pose, इसका अभ्यास करने के लिए देखिए कैसे करेंगे, सबसे पहले ऐसे वजरासन में बैठ जाएंगे, अगर गुटने में दर्ध है, तो वजरासन में ब पोजीशन पर आजाएं, इस तरीके से, अब टेबल टाप पोजीशन में ये सारी की सारी चीजें समझने के बाद, फिर आप क्या करेंगे, अपने पैर की अंगुठे और उंगलियों को ऐसे मैट पर रखेंगे, और धीर ऐसे अपने घुटने को सीधा करते हुए, इस तरी एक परवत के समान आपकी बॉड़ी की शेप बन गई आकरती आगी, लेकिन अभी भी यहाँ पर ये चीजें सही है नहीं, अब क्या करेंगे आप, छोटी छोटी चीजें में बता रही हूँ, अब आपकी जो टेल बोन है, टेल बोन बहुत से लोग अगर नहीं जान रहे हो और आपकी पूरी की पूरी जो रीड की हड़ी का निचला हिस्सा है, वो सीलिंग की तरफ यानि छट की तरफ होना चाहिए, अगर आप ऐसे सामने देख रहे हैं, तो अपने सर को दोनों आम्स के बीच में, बाजूओं की बीच में ले जाते हुए, आप फ्लोर की तरफ द अंदर की तरफ खीच के रखें, जिससे की पेट पर भी हलका दबाओ आए, और सर जो है, आपका दोनों हाथों की बीच में है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स के ऑपोजिट जो है, ब्लेड फ्लो आपके सर की तरफ होगा, और इस पॉस्चर को आप 30 सेकेंड ऐसे होल्ड करक और नॉर्मल ब्रीधिंग के साथ पैर की एडियां और अंगूठें जुड़े हुए हैं, इस चीज का ध्यान रखिए, ऐसे हलका समय इधर घूम जाती हूँ, ताकि आपको दिखे, हाँ, इस तरीके से, ऐसे, और आप सर को अपने, अगर आप ऐसे हैं, तो हलका से अपनी बोडी को पीछे की तरफ पुष कीजिए, और इस तरीके से परवत के समान आप इस पॉस्टर को होल्ड करेंगे, अब यहाँ पर बहुत सी लोगों को एक यह साथ दिक्कत होगी, कि उनकी एडियां ऐसे उठी होगी, या घुटने में बहुत दर्ध होगा, जिसकी वज़े से पैर सीधा नहीं हो रहा है, तो क्या करेंगे, बोडी को जब पीछे की तरफ ऐसे पुष करें, तो हलका असा घुटने को जैसे आप मोड़ेंगे, ऐसे घुटने को मोड़ेंगे, हिप को पीछे पुष करेंगे, तो automatically आपकी एडि जो है नीचे की तरफ जाएगी, और अ ऐसे मैट से टच होना शुरू हो जाएगी और अगर टच नहीं भी हो रही है तो एक छोटा सा आप टावल ले सकते हैं या अपनी जो आपके पास योगा मैट है ना उसको ही ऐसे मोड ले और अपनी एडी के नीचे ऐसे इस तरीके से रख सकते हैं और फिर उसके बाद अपने फेड को माथे को इस तरीके से तो इससे आपको बहुत ही आराम मिलेगा और कम से कम इसको आपको 10 सेकंड या 30 सेकंड या एक मिनट depends कि आप कितने अभ़यास्त हैं और कितनी आसानी से रुख सकते हैं तो इस पोस्टर का अभ़यास करने के बाद कलाईयों में थोड़ा दर् करने के लिए अब हम अपने दोनों पैरों को ऐसे बॉडी के सामने स्ट्रेच कर रहे हैं और दोनों हाथों को बॉडी के पीछे रख रहे हैं और रिलाक्स करेंगे अब हम दूसरे पॉस्चर के अभ्यास की तरफ आगे बढ़ेंगे जिसका की नाम है ससाग, आसन या इंगलिश में इसे रैबिट पोज के नाम से जानते हैं इस आसन का अभ्यास जब आप करते हैं तो आपके head region की तरफ blood flow तो improve होता ही होता है आपके spinal cord की flexibility जो है वो improve होती है और थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा आपको इस आसन के अभ्यास के दौरान तो इसको और भी easy करने के लिए मैं हूँ आपके साथ तो इस आसन के अभ्यास के लिए सबसे पहले मैं आपको एक tip देना चाहूंगी कि आपके सर का उपरी हिस्सा crown जो है उसको आपको mat पर रखना है तो अगर आपको नहीं पता कि crown कौन सी जगा है तो अपने हाथ के दो अंगूठे इसको कान के पास रखिए और धीरे धीरे धीर आपको पता हो तो अब क्या करेंगे आराम से वापस से हम वजरासन में बैठेंगे वजरासन में जब आप बैठें जिनको घुटने में दर्ध है वजरासन अवाइड करें अब इसके बाद आपको क्या करना है ध्यान रखना है कि आपकी yoga mat थोड़ी मोटी हो जिससे घुट करने के बाद ऐसे बैठ गए है अब क्या करें वापस से ऐसे टेबल टॉप पोजीशन पे आजाएं टेबल टॉप पोजीशन पे आने के बाद दोनों घुटनों के बीच में कमर जितना फासला कर लें कमर जितना फासला करने के बाद अब धीरे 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 अपने सर को हम योगा मैट पर रखेंगे, दोनों घुटनों के बीच में exactly, तो जितना करीब आप ला सके, आपकी flexibility पर depend करता है, इस तरीके से, ऐसे, तो आप जब अपने सर के उपरी हिस्से को मैट पर drop करेंगे, तो आपका जो hip है, ये छट की तरफ होगा, इस तरीके से, ऐसे, और फिर उ करें, और फिर उसके बाद, अपने पैर की एडियों को पकड़ लें, ऐसे, इस तरीके से, और hold करके रखें, कम से कम, 10 से 20 सेकेंड, और फिर उसके बाद, release कर दें, अब बहुत से लोगों के लिए, ये flexibility के कारण, बहुत challenging होगा, कि एडियों को ना पकड़ पाएं, तो simply आ और फिर उसके बाद, अपने पैर को जहां तक हाथ पहुँचे, वहां तक रख लें, और कमर को कोशिश करें, उठा के रखें, ऐसे बैट के नहीं करना, ऐसे, ऐसे कमर को उठाना है, हिप को ऐसे उठाना है, और फिर उसके बाद, क्राउन को रख देना है, एडि नाव पक को रिलीज कर दें फिर उसके बाद यह अभ्यास करने के बाद यहीं पर अपनी एडियों के उपर एडियों को जोड़ा एडियों को बाहर खोला अंगूठों को जोड़के रखा और फिर उसके बाद अपनी एडियों पर बैठ गए और अब अभ्यास कर रहे हैं बालासन का अ लेकिन आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे कि जिनका पेट बहुत बढ़ा होगा या कि फिर आप हेड ऐसे ड्रॉप नहीं कर पा रहे हैं हेड ड्रॉप नहीं कर पा रहे हैं वो लोग क्या करेंगे ऐसे मुठियां बनाके सर के नीचे रख लें second variation हो गया third variation क्या कर सकते हैं कि दोनों घुटनों को ऐसे खोल ले और उससे क्या होगा पेट जो है आपका दोनों घुटनों के बीच में मैट पर आ गया ऐसे और उसके बाद फिर आप chest को और head को drop कर सकते हैं और दोनों हाथों को body के side में रख सकते हैं तो इस तरीके से एक ही posture को आप अपने body की condition के हिसाब से flexibility के हिसाब से modify कर सकते हैं ताकि आपको same love मिले तो बालासन का अभ्यास child pose का अभ्यास तो बालासन का अभ्यास कम से कम आप 30 सेकेंड या 1 मिनट तक करके रखें क्योंकि ये आसान भी है और आसानी से ये आपके मन को शांत करेगा आपके mind को calm down करेगा nervous system को calm down करेगा और आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी हम मंदिर, मस्जिद, गुर्द्वारे जाते हैं, किसी भी religious place पे जाते हैं, तो हम हमेशा आपने सर को जुकाते हैं, सल्दा करते हैं तो उसका मकसद यही है कि आपका मन शांत हो जैसे ही आप ऐसे मत्था टेकते हैं फिर उसके बाद जब उठते हैं तो आपको एक बहुत relaxation महसूस होता है तो उसके पीछे का reason यही है कि blood flow आपके सर की तरफ improve हो और आप शांत हो जाएं चलिए बढ़ते हैं अगले आसन की तरफ लेकिन उसके पहले आराम करना भी जरूरी है तो अब दोनों पैरों को वापस से खोल लिया दोनों हाथों को body के side में रख लिया rest करें अब बढ़ते हैं अगले और चौथे अभ्यास की तरफ जिसका नाम है पश्री मोत्तानासन या seated forward bend इसका अभ्यास अगर आप निरंतर करते रहें तो मन शांत होगा nervous system calm down होगा इसके साथ जैसे पश्री मोत्तानासन पश्री means पीछे की जितनी भी मानस्पेशियां है बैक की जितनी भी मानस्पेशियां चाहे आपके घुटने के पीछे चाहे आपकी पूरी रीड की हड़ी इसमें जबरदस्त खिचाओ आएगा जिससे flexibility improve होगी साथी पेट पर दबाओ आने से ये आपका digestion भी बहतर करता है तो कैसे करेंगे इसका अभ्यास दोनों पेरों को जोड लिया है दोनों हाथों को इस तरीके से उठाएं और थोड़ा सा पीछे की तरफ जाएं ऐसे lean back हो जाएं ऐसा lean back इसलिए हो रहे है ताकि spinal cord लेंदन हो जाएं आत को जितना हो सके चट की तरफ खीचें और फिर उसके बाद अपने ध्यान को अपने lower back पर रखें खिचाव कैसा आ रहा है नाभी को हलका सा अंदर की तरफ खीचें और ऐसा महसूस करें कि आपको आगे से कोई पुल कर रहा है खीच रहा है और फिर धीरे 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 अब आपकी थाई का दबाव पेट पर आ रहा है चाती जो है थाई की तरफ जा रही है और माथा आपका घुटने की तरफ ऐसे और अपने पैर को पकड़ने और कम से कम 10 सेकेंड यहाँ पर रुकेंगे 30 सेकंड रोक सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है नॉर्मल ब्रीधिंग करते हुए ब्रीध करते हुए और फिर सांस लेते हुए उठ जाएंगे अब यहाँ पर देखिए हर किसी के बस की बात नहीं है कि वो पश्षी मुद्तानासन में इतना आगे जुक जाएं जिनको लोबर बैक पे टेंशन है वो तो इतना जादा एक्स्ट्रीम जुकेंगे तो उनकी लोबर बैक की टेंशन और भी जादा बढ़ जाएगी तो ना करें इसलिए काहा जाता है कभी भी योग का अभ्यास किसी प्रशिक्षित योग गुरू की निग्रानी में करें क्योंकि हर एक योगा पॉस्टर हर एक इंसान के लिए नहीं होता है और इन छोटी-छोटी वीरियोस में हर एक इंफॉरमेशन दी भी नहीं जा सकती है तो अब अगर इतना सामने नहीं जुख सकते हैं तो क्या करेंगे कोई बात नहीं मेरी बॉडी की flexibility जितनी होगी उतना ही अभ्यास करेंगे हो सकता है आज flexibility इतनी नहीं है आगे जुखने की तो क्या कर सकते हैं इतना जुख जाएं जहां तक हाथ पहुँचे बस आपको देखना है कि क्या आपको कमर पर खिचाओ आ रहा है क्या आपको पैरों की पीछे खिचाओ आ रहा है और अगर आ रहा है तो आप अपने आप सही आसन का अभ्यास कर रहे हैं तो जितना आप आगे जुख सकते हैं, अपनी flexibility के हिसाब से उसी तरीके से अभ्यास करें, अब हम पाँचवे आसन का अभ्यास करेंगे, जिसका की नाम है से तुवंध आसन या इंग्लिश में इसे bridge pose कहते हैं, तो आराम से अपने पीट के बल लेट जाएंगे, दोनों हाथों को body के side में रखेंगे, हथेलियों को ceiling छट की तरफ नहीं, floor की तरफ ऐसे turn कर देंगे, दोनों घुटनों के बीच में अपनी कमर जितना फासला रखेंगे, जोड के नहीं रखेंगे, ऐसे दूर करके रखेंग और बहुत दूर भी नहीं कर देंगे, है ना, इतना कि आपकी कमर जितना फासला हो जाए, और फिर उसके बाद धीरे से सास, अब यहाँ पर आप normal breathing भी कर सकते हैं, या कि फिर सास लेते हुए hip को उठाएं, और अगर 10 सेकेंड तक रोक रहे हैं, तो posture को रोकें और सास को भ पुल करें, अपनी glute muscles को जो है, कमर की hips की muscles को tight कर लें, थाई पर जो fire feel रहा है, उसको महसूस करें, गर्दन जो lock है, इसको महसूस करें, कंधों को हलका सा अंदर की तरफ लेके आएं, और यहाँ पर breathe करते रहें, ब्रीद करते रहें, जब तक hold कर सकते, hold करें, और फिर धी का भी अभ्यास आप 3 सेट कर सकते हैं, और रोकने का जो time है, 30 सेकंड तक तो रोके ही रोकें, चाहे वो पश्यमोत्तानासन हो, चाहे सेतु बंधासन हो, चाहे परवतासन हो, शशांगासन, बालासन, 30 सेकंड मिनिमम कोशिश कीजिए, hold करके रखें, ब्रीधिंग आप नॉ करना है, कभी भी शावासन को skip मत कीजिए, दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रहे के योग का अभ्यास करना चाहते हैं, तो आप सभी का स्वागत है मेरी ओनलाइन योगा क्लासेज में, इन ओनलाइन योगा क्लासेज को कोई भी व्यक्ति जॉइन कर सकता हैं, चाहे आप बिग्णर हैं, चाहे आप अल्रेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं, या आपको कोई health condition है, इन योगा क्लासेज में आपको क्या सीखने के लिए मिलेगा, हर दिन अलग-अलग तरीके से क्लासेज शेडिूल होती हैं, जिसमें आपको अलग-अलग तरीके के आसन, प्रा हो जाती है आज इन ऑनलाइन योगा क्लास की मदद से मैं देश और दुनिया के बहुत से स्टुडेंट्स के साथ अल्रेडी जुडी हुई हूँ और उनको अपनी निगराने में योग का अभ्यास कराती हूँ और आपको पता है इन ऑनलाइन योगा क्लास को जॉइन करने के बाद मेरे स्टुडेंट्स की हेल्थ कंडिशन में बहुत ही जादा जबर्दस चेंजिस देखने के लिए मिले हैं जैसे कि अगर उनको नीद नहीं आती थी थाइराइड की समस्या थी डाइबिटीज की समस्या थी पीसी ओडी पीसी ओस की समस्या थी शरीर में किसी भी तर मिले हैं लेकिन किसी कारण से अगर आप ये classes सुबह 7 बजे zoom के माध्यम से नहीं जॉइन कर पाते हैं तो मैंने कुछ courses design किये हैं beginners के लिए तो आप इन courses को purchase करते हैं तो आपके पास ये सहूलियत हो जाती है कि इन videos को play करके आप दुनिया के किसी भी कोने में हो और किसी भी वक्त अपनी सहूलियत के हिसाब से इन videos को play कीजिए और अपने practice को शुरू कर दीजिए तो अगर आप इन classes के बारे में और जानकारी चाहते हैं तो आप मेरी website विजिट कर सकते हैं www.yogavishrahida.com या मैंने यहाँ पर ये number शेयर किया हुआ है इस पे आप सिर्फ एक whatsapp कर दें तो आपको मेरी team के द्वारा सारी की सारी detail भेज दी जाएगी इन courses को जब आप complete कर लेते हैं तो आपको course के completion का certificate भी मिलेगा और हाँ ये courses भी complete beginner friendly है तो मैं तो बहुत excited हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए आपको सिर्फ करना क्या है कि मेरी website पर विजिट करना है या कि मुझे एक whatsapp कर देना है ताकि आपको class के बारे में हर एक जानकारी मल जाए तो देखा आपने step by step मैंने कितनी आसानी से आपको इन सारे योग आसनों का अभ्यास बताया आशा करती हूँ आपको सारे के सारे postures अची तरीके से समझ में आ गए होंगे अब आप बिना किसी परेशानी से इन योग आभ्यासों को हर दिन अपने घर में खुद भी करेंगे और अपने दोस्तों रिश्टदारों और अपने घर वालों को भी करेंगे कि वो योग का अभ्यास करें अगर आप उनकी मदद करना चाहते है न तो ये वीडियो भी उन तक forward कर दीजेगा क्योंकि ये वीडियो बनाके मैंने तो अपना काम कर दिया अब आपको करना क्या है कि ये अच्छी सी वीडियो उन तक जरूर forward कर देनी है शेयर कर देनी है अगर आप चाहते हैं कि आपके suggest कियो भी किसी topic पे मैं future में वीडियो बनाऊ तो जल्दी से मुझे नीचे comment करके बताईए कि कौन से topic पर आप चाहते हैं मैं तसल्ली से अच्छी तरीके से एक वीडियो बनाके अपने चैनल पर upload करूँ अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है और ये वीडियो अभी आप अंत तक देख रहे हैं तो इसके लिए thank you लेकिन अगर आप चैनल को subscribe कर लेंगे तो मुझे इससे बहुत जादा खुशी होगी चैनल को subscribe करने के बाद प्यारा सा comment छोड़ दीजिए एक like कर दीजिए इतन अपने परिवार का ध्यान रखिए निरंतर योग का अभ्यास करते रहिए next वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी नमस्ते